वरणिवे सरमनिय दर्षयनम्मंदहा सरुचिराननाम्बुजम् पूजितं सुरनरोत्तमेर्मुदा धर्मनन्दनमहम् विचेंतये ओमवतारिने स्री स्वामिनारायनायनमो नमः श्री सहजानन्दायनीलकंठायच नमो नमः श्री गुरुचरनकमलेभ्यो नमो नमः बोलो स्री स्वामिनारयन भगवाननी श्री हरी कृष्ण महराजनी जै श्री घनस्याम महराजनी जै कथा संभडनारा बधाज भगतों ने खूब हेत थी जै श्री स्वामिनारयन श्री हरी चरित्रामृत सागर पूर्चोथू तरंग नव्वानुमू भगवान श्री हरी थाल जमता जमता विचार करे छे एवी अदभूत आ वात छे एवी अदभूत आनू नामत छे हरी चरित्र अम्रूत सागर अम्रूत नो सागर छे तो महराजना मनना विचारनी आवात आपड़े स्रवन करी सु स्री हरी साबर मतिकू वर्दय विख्यात तिहा से आये मोल पर अति आनंद हुल साथ संत हरी जन सब ही जोवू स्री हरी ही सभाकीन रामानंद स्वामी तिहां आये बहु कर देन स्री हरी साबर मतिकू वर्दय विख्यात भगवान स्री हरी ये साबर मति नदीने प्रसिद्ध वर्दान आपिया आपना वाला पुज्यनिस्काम स्वामी ये आबधी वाद करी छे एटले विस्तार नथी करतो आपडे जे कथानो प्रवा चाले छे एमाज आगल जे महराजनी वाद सांबलवी छे त्यां खूब आपडे चिन्तन मनन करी सु महराजे साबर मती नदीने वर्दान आपिया त्यां थी किनारे रहला सुबाना महलमा आविया और आनंद थी अतिसे प्रफुल्लित थया सद्गुरु रामानंद स्वामी जिया घणीवार आविया हता त्यां स्रीहरिये बधा संतों नहरी भक्तों नी विशाल सभा करी हिराचन और इच्छाराम बन्य भाई समाधिनिष्ट सबसंगी हता त्ये बन्यने स्रीहरिये सद्गुरु रामानंद स्वामी नी बधी वात पूछी त्यारे तेमने रामानंद स्वामी जेतली वार श्रीनगर मा आव्या हता अने अहीं गाट उपर जेतली वार नाहिया हता ये बधी वात विस्तारे करिने कही भगवान ना चरीत्र अने भगवान जिवा एकांतिक महा पूरुसो ना चरीत्र आ बन्यनो महिमा जिवना कल्यान करवा माटे सर्खो जे सुन्दर जससत संगेनो सद्गुरु निश्कुलांद स्वामी भक्त चिन्तामणी मा भक्त चिन्तामणी ग्रंथ मा निश्कुलांद स्वामी परचावी भाग ग्रंथ लख्यो परचावी भाग मा पणपाचा हरी भक्तो ना जिवना परचाव लख्या स्वामी एम कहे छे आ भहु सागर ने पार उत्तरवो शेल्लो न थी पन भगवान न एवा एकांतिक हरी भक्तो थया एनो योस एना चरित्रो एनो महिमा ए जयरे सांबलवामा आवे ने क्यारे अपार एवो संसार सागर एपन गाईना पगला जेवो बनी जाई सद्गुरु रामानंद स्वामी क्यारे क्यारे पधारिया हता स्वामी एक यारे क्यारे केवीरी ते सनान करियो हतू आ बधाचरीत्रो भगवान श्रीहरी ए जुना जेरी भक्तो था निपासे थी सांबलया साबर मतिना किनारा उपर अनेक प्रकार्ना वुरुक्स नदी मा जुकी रहिया हता अनेक भाते के वुरुक्स ही ते हा सरिता तट पर जुक रहे ते हा सघनवन आते सोहत भारे फल फूल सब सब ही रहे धारे अनेक भाते के वुरुक्स ही जेहा साबर मतिनो किनारो हतो अने एक किनारा उपर सरस्म जाना वुरुक्स वेली लताओ चारे बाजु खिलेला हता कारण के जहल चे जिवन चे जहा जहल चे त्याज वुरुक्स त्याज वेली त्याज पसू त्याज पंखिन त्याज मनुस्या वुरुक्सोना घाटा वन अत्यंत रल्यामना हता दरेक वुरुक्स फूल अने फळो थी हरिया परिया देखाता हता ते बधा वुरुक्स मानो श्रीहरी नी पूजा करवा नाटे प्रेम थी तैयार थैरया हो एम जणातो हतु अनेक जातिना पक्सियो परस्पर कलरव करता हता सत्संगी जीवनमा दितिय प्रकरणमा सौथी प्रथम सभामा रामानंद स्वामिना चौदमाना दिवसे फर्यनी गम्मा सौथी मुट्टी सौथी पेल्ली आ सत्संगी नी हिस्ट्रिक एतिहासिक जे सभाथ है एमा महराजे वाद करी जेवी रिते नदी औने स्वरोवर होई त्या पसु औने पंखी आपो आप सामे चालीने खेचाईने आवे छे एवी जुरिते जे धर्मने पाले छे जे भगवाननी आगनानु अखंडानु संदान राखे छे त्या सूख औने संपत्ती सामे चालीने खेचाईने आवे ना मागवाथी सुख कोईने मलतू नथी बोलवाथी सुख कोईने मलतू नथी आवितो वाद महराजी एक वार नई बेवारनी हज्जारो वार वाद करी छे परणा ग्रंतना प्रसंगने अनुरूप छेतला माटे वाद करू छो सरोवर अने नदी ज्यां छे त्यां पसु अने पंखी सामे चालीने खेचाईने आवे छे एविरिते जे महराजी आगनाने पाले छे त्यां सुख अने संपत्ती सामे चालीने खेचाईने आवे छे सुखुनू मुलुचे धर्म, धर्मनू मुलुचे स्रद्धा, अने स्रद्धा विगेरे स्रदगुणुनू मुलुचे संतुनो समागम, साधुनो समागम करे, इतले रदैमा स्रद्धा प्रगटे, स्रद्धा एटले सुं, कसावानी तैयारी, स्रद्धा एटले सुं, सहन आवानी भावना साधुनो संग करे येटले स्रद्धा जागे केवी स्रद्धा जो मारवा नानो दीकरो ए घणिवार के मने मंदीर एक कज आवानी इच्छा था एक संतो माहेत छे येटले बाकी कंटाली जैज घणिवार प्रवाला संतो बोव वालती बोलावे ने नीव आवो एटले नीव तो खुस थाईजे येवारे दरेकने प्रेम गमे ने दरेकने प्रेम गमे जे येव न थी साधू स्रद्धाने जगाडे चे कोने जगाडे चे स्रद्धा धर्मने जगाडे चे अने आवेलो धर्म चे सुखने जगाडे चे भगवान स्वामी नारणनु श्रिमत सत्संगी जीवनना दितिय प्रक्रणमा आपेलो आ गणित छे, दरेक सास्त्रने लागे इव आ गणित छे, एकदम प्रेक्टिकल मनुष्यना तमाम जीवनने अड़तु आप स्पष्ट गणित छे साधू तमने सिधू सुख नथी आपता, आजे संत मेलान आजे नाजे तमने करणपते, लाखोपते, अबजोपते, सुखे, धनपते, स्रिमन, कुबेर, भंडारी बनी जाओ यव नथी पड़ एतली वाद चोकस, आजे संत मेला, एतले तमारा जीवनमा स्रद्धा आओवानी स्रद्धानों एकर्चे धीरज, स्रद्धान एकर्चे विश्वास, स्रद्धान एकर्चे सहन करवानी तैयरी पची तम mane lauto牌न लेवासो न, लोब मान लेवासो महरादनी आँग्णाने खातर एकादसीन उपफास अगरो नहीं लागे आगना पाडवी अगरी नहीं लागे, महरादनी आगना ने खातर कई जतु करवोशे तो अगरू नहीं लागे और एक वार स्रद्धा जागी एकले धर्म आएओ जोयू अने धर्म आएओ एकले पचि सुआउशे, सुख आउशे, सुख आउशे अध्भूत वाद छे, साबरमती नो किनरयवो सरस्म जानो छे, विचारतो करो, में साबरमती नदी जोही छे, पानी वगर नी, मेलाव अथता, छोक्राव पतंग उडारता, क्रिकेट रमता, आवी साबरमती, एक भगवाने एवो उल्यो पूरुस मोकलेव, नरेंदर भाय मोदी, मरेली साबरमती नेने जीवूती करी दिदी, अत्यार नी साबरमती, रिवर फ्रंट, अमना जमें अम्दावार्थी पसार थेलान, जहीन आएवा, कोई मानस अत्यारे जाय, नमारा भिखुदादा जेवाजीने सित्यर दायका जोया होई, यहनो तम अचरत थाय नहीं दादा, क्या ये जुनी साबरमती ने, क्या नवी स समय समय बलवान हे केवाई छे, नहीं मनुस्य बलवान, शास्त्रमा लखेली छे आवाद, वोईने टिका नथी करतो, पन खरे खर वचनामरु त्रमाने समय करता पन व्यक्ति बलवान छे, आ समय कल्यूग नो छे के नहीं ये त्यारे, स्रीजी महराजे गोपलान स्वामिने की धु, तमाराजेवा साधू जयां होई, त्या देश पन रूडो थाई, काल पन रूडो थाई, बराबर, और क्रिया पन रूडी थाई, वचनामृत्मा महराजे कईू, समय बलवान छे वाच चाची, पन कोना माटे नबला पूरुसो माटे, नपुन्सक पूरुसो माटे, महा पूरुसो ते टला बलवान होई छे, के समय नो प्रवापन पकड़ी लेई छे, कल्यूग छे, असत्यनू जोर छे, खोटू जोर चा आवे, आपने जोये छे, केतला सारा कारियो थया, बस एवी जरीते, आ सत्संग मा एका देवा महा पूरुस आवी जाई, एका देवा बलिया एकांतिक सत पूरुस आवी जाई, महराजना मुकलेला, तो हज्जारो जिव मायाना पग निचे गया होई ने, हाथिना पग निचे थी पूलो खेचवो होई, तो सुथाई, निव भगत, ना खेचाई, आथिना पग निचे गयालो पूलो खेचाई, एम एक वार मायामा डुबेलो जीव, ये पाछो वले, पन वले छे, आपने बदा वलाक नहीं, ये जन्मीन सिधा गोपडान समिय अता बोलो, जन् पेरिन चांदलो करने डेडिमेट थेन, आपने पाछा वले, मायामा डुबेला आता छता पाछा वली गया, कारण सुथ ये वा बलिया संत बल्या, एतला माटे वचनामृत प्रमाने, समय करता पन, काल करता पन, कर्म करता पन, भगवान ना एकांतिक महापूरुसो अती पलवान चे, ये जरे प्रगट थाई चे, तेर देश सारो थाई चे, काल सारो थाई चे, क्रिया सारी थाई चे, देश, काल, क्रिया, संग, मंत्र, दिक्सा, सास्त्र अने ध्यान, आ आठ वस्तु एवी चे, के जेनाती मनुष्यनू संपूर्ण जीवन बने चे, आ आठ वस मानसने जह भी मळे येवो मनुष्य ओटोमेटिक बनी जयी जाईजे आठेय आठमा आप वधारेम वधारे बढ़वान जो चार वस्तु देस का लकरियाने शंग इ Tai चार वस्तु मा प्रोष्य पढ़वानी उत्साद ईवो संग मळे वि साथे साथ वस्तु थाईजी ते मानों स्रीहरी ने बुलावा लाग्या होई एम लागतु हतु पंखियो जे कलरव करता हतान ए आवी सोभा त्यां चवाएली हती स्रीहरी ये त्यां सहुने पोताना दरसंदिधा अने तेमना जन्मने सुफळ करियो श्री नगर ना वखान करता श्रीहरी महल थी निचे उतरिया महल नी निचे नी बधी रचना जोईने पोते मनमा गणु खुस थया पच्छी पोते हाथी उपर बेठा अने उत्साहती सहर तरफ चालिया आगल अपार वाजिंत्रो वागता हता चोपदार छड़ी पुकारता हता नदी थी लईने सहर सुधी अनेक सारा बाग बगी चाओ हता जुदी जुदी जातना अपार फळो अने फूलो तेमा देखाता हता जेनो गणता पार आवे तेम न हतु रस्तानी बन्ने बाजुये रमणीय प्रकारना अनेक बंगलाव हता तेनी सोभाग कही सकाती न थी बंगलाव मा बिलोरी काचना अनेक जार बांधेला लटकता हता स्रीहरी ये एक एक बंगला जुया स्रीहरी परम दयालू छे परम दयालू भव भय हारे क्रुतारत करने नरतनु धारे जो जो स्रीहरी देखे जाकू अदभूत चोपाई छे अदभूत हमना गुरुजी साथे में हता मने गुरुजी एक बंगल टकोर करी सत्संगी जीवन नी कथा एना प्रसंगो वाचता हता अने वच्चे गुरुजी ए मने कईू कि सुवरत तमे कथा करो छो एम एक ध्यान राग जो जाजी वाद सास्त्रों नी करो आपणया खिस्सा माची काडेली कोई वाद करवानी ज नई अने जे जीवने असर छे ने या सास्त्रों नी वादों नी असर छे आ सबीज सब्दों छे केवा छे आसीत भगत केवा छे सबीज छे उगी जा येवा सब्दों छे मुक्सु जेव होई ने एने अडी जा येवा सब्दों छे एना रदैने स्परसी जा येवा सब्दों छे परम दयालो भव भय हारे ये प्रभु भगवान केवा चे अतीद याडों चे संसार ना भईने तार नाला चे क्रतारत करने नरतनु धारे यमने मनुष्यनु सरीर धारन करू चे आ लोकना भोग भुगवा माटे नई केवल ने केवल जीवोना कल्यान करवा माटे जो जो स्रीहरी देखे जाको जेना जेना उपर भगवान स्रीहरी नी नजर पड़ी गई अमी द्रस्टी पड़ी गई भव भटकन न होवत वाको ये तमाम जीव प्राणी मात्रना भवना भटकन टड़ी गया संसार नु भ्रमणी बधानु भांगी गयो श्रीहरी सहर मा आविया केटली वातो करू तमने स्रीजी महराज माटे आनंद आनंद स्वामी बे केरी नी गोटली लेनायवा महराज ने आपी महराज केरी जेमा केरी नी गोटली महराज नीचे नाखी लईली दी महराज केरी नी गोटली वावी शुआ एमाती प्रसादीनों आंभो थसे एए आंबानी केरी जेकोई जम से यन् uncle रूडू थसे एए आंबानी पाची गोटलीों ज्याज्या ववासे एमापन तमारी प्रसादीनों संब्द थासे येवी रिते आ आमबानू बीज जितलू जितलू फर्या कर से कि बद्धा जिवोने एनकेन प्रकारे तमारो संबंध था से महराज हस्या महराज के इसाधू आ गोटली हवे नहीं उगे क्यम आ केरी ने अमारो संबंध थयो येनू कारण सरीर बढ़ी गयो माटे हवे आ गोटली उगवा वाली रही नथी पोलू है कारण संद दा एक केरी नी गोटली ने पुर्षोतम नार्यननों संबंध थाई येनू पन भवभटकन अटकी जाईचे जो एक बोरडी ना जाडने भगवाननों संबंध थाई साधुनों संबंद थाई, येना पन काटा खरी जाई जे, लोयाना लिम्ब तोरुने भगवानना हाथनों स्पर्ष थयो, येनी कडवास जती रई, एक दुरुभाग्या मानस जेवो छे, येना काटा ये खरता नथी, कडवास ये खरती नथी, बोलो दादा, जेने जेने भगवाननों संबंद थाई चेने, आपड़ा संप्रदाई मा, सनातन वैदीक संस्कृती मा दिक्सा सब्द चे, समझे चोन, तमे सत्संगी थाओ, येतले सामान्य सब्द चे सत्संगी थया, थोड़ा आपड़ा सत्संग नो पेशिल सब्द चे वर्तमान धारन कर अपन सास्त्री सब्द चेने दिक्सा लिधी, अवे ये भगवानना लिगल फोलोर थया, बराब दिक्सा लिधी, आद दिक्सा सब्द माटे जी वेश्णों मा एक बहु सर सब्द चे, क्यो सब्द? ब्रह्म संब्द, तमने खबर चे, अमना कोट मा केस बहु मुटा चाले ब्रह्म संब्द नो भावार्थ चे, डिक्सा लिधी तमे ब्रह्मना संब्द माएवा, अवे तमे भगवानना संब्द माएवा, अवे तमे भगवानना मानस थया, अवे तमे भगवानना चो इम सतत अनुसंदान दाकीने जीवु जो, वाद केटली सरस्ट, छेने, बोलु वाथी ब्रह्म संब्ध घणाने थाई पन जो रदय थी ब्रह्मनों संब्ध एक वार थाई जाई तो एज करवानुचिन देदा आवी दिते श्रीहरी अती दयालू छे यहमना दरेक चरित्रोमा अनेक जीवोना कल्यान समायला छे श्रीहरी सहरमा आविया नर्नारी सहुं दर्शन करवा माटे दोडिया आविया दर्शन करता बधा घरना कामकाज भुली गया अनन्त भुवनोंना अधिपती श्रीहरी मानेक चोक थैने नवा वासमा आविया भक्तोना मनोर्थने पुर्ण करनारा सुन्दर स्याम स्रीहरी हाथी उपर थी उतरिया अने पोताना सिहासन उपर जहिने बेठा ते समये वरणी बुलावा माटे आविया रसोई तयार थयु होवा थी स्रीहरी जम्वा माटे उठिया चरणों मा चाखडियों पहरी औने ज्यां रसोय बनावी हती त्यां गया नथुभाई विप्रे स्रीहरी ने सारा बे पितांबर आपया तेमा थी एक पहरी एक ओड्यू स्रीहरी सुनाना बाजोट उपर बेठा सुख दायक स्रीहरी हाथ औने पग धोया पच्छी जेतला पकवान बनाविया हता तेना थाल भरी भरी ने स्रीहरी ने आगल लाविया जाजा पकवान हुआ थी अनकूट जेवी सोभा थाई होई एम लागतु हतु ते जोईने स्रीहरी गणू राजी थया जारे बधू भोजन आवी गयू पिरिशाई गयू ते आरे स्रीहरी जमवा लागया भगवान पधारे संतो घरे पधारे ते आनंद अतिसे ही थाई आ वरसे एटले के गया वरसे गुरुजी अमेरिका पधारिया त्यारे अरी भगतोई ठाकोर्जी महरादनी पधरामणी घरे घरे करावी गुरुजी ठाकोर्जी ने लईन आविया हता ठाकोरजी महाराजनी पधरामणी थई, घरे घरे अरी भगतोये निजर्सी माशूं, एतलांटा मेकन माशूं, फोरिडा माशूं, क्यारे के तमने दर्शन करावी सुमें फोटा साच्वी राख्या छे, अरी भगतोये एवास सरस्मजाना अनकोट ठाकोरजी माटे धराविया गुरुजी पन 38 राजी थया अमना पन वडोद्रा उत्सव मा बेची त्रणवार गुरुजी ये कथावाईनी नोंद लिधी रती तमें सांबली असे वाला बगतो आवर से पन महराज ठाकुर्जी महराज अने गुरुजी पधारी रया छे भगवान आवे एना माटे तो जेतलू करियेतलू ओछू जेतलू करियेतलू ओछू जे कदाच इना माट्या सरीर नू चामडू उतारी ने कदाच आपी देव उपड़े तो पण कहवाए छेने सो सिर आपता पाण सोंगा छोगाडा सो मस्तक जाता सोंगा छोगाडा तो एक सिर के लिए क्यों डरत है गमारा माट्ये आवर्षे पन जया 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 जयना गरे ठाकोरजी महरादनी और गुरुजी नी पद्रामणी संतो नी पद्रामणी थती होई ये बधा भगतो पधरामणी नो महिमा तोज होई तोज आपने बोलावा जो पधरामणी नो महिमा न होई तो आपने आग बोलावा नो आगरह पण न राखो जोई सारूछे अत्यारे आतों कतानों परसंग छेटले वच्चे वच्चे टकोर करी दव घणा अरीबुगत पधरामणी बोलावे घरे चादर पण न पात्री जी खाकोरजी माटे टेबल पण न राक्यो खोई तमे ठाकोरजी नी पधरामणी नसी करावता ठाकोरजी नो कुराजी पोलो जो संतो तो क्या कुराजी थवा नाए तो देयालू छे पर महराज आपणा घरे आवे चे राजादी राज आपणा घरे आवे चे ओबामा प्रेसिडेंट आपणा घरे आवतो होई केवी तयारी करिया आपणे आपड़ा वालम वाला कोई सगा आउता हो तो केवी तयारी करिये तो महराद तो आपड़ु जीवन छे आपड़ु सर्वस्व छे ठाकोर जी आपड़ा घरे पधरामनी आवे महरादनु सरस आसन होई महराद माते आरती, पुस्प, हार, जी आपड़ा थी थाई सारो प्रसाद, सारी वानगी, सारो अनकोट, सारो नेवेद्य ए तयार राखे शास्तर प्रमाने छे गुरुजी पधारे चैपड़ा घरे, कोरी, चोखी, संतो बेशी सकेवी कोरी चादर सरस्मजानी तयार राखे, आंगणामा दिवा पूरिये, आंगणामा साथ्याव करिये, आंगणामा रंगोली पूरिये, आप प्रेम छे, आपड़ी भाहुना व्यक्त करवानी रीत छे माटे आवी रिते, महराजना समयमा पणरी भगतो जो अनकोट करता, महराज अजी पधार्या छे, कई पेले ची नक्की नसी थायू, पड़ा अनकोटनी सोभा जोयने स्रीजी महराज खुब राजी थाया, महराजनो अंतर्नो राजी पो मल्यो, बदू भोजन आवी गयू, पिरिशाई गयू, त्याने स्रीहरी जमवा लाग्या, देवो ना आने मुनियो ना अधिपती स्रीहरी 56 भोग औने 36 प्रकारना व्यंजनो जमवा लाग्या, भोजन करता करता स्रीहरी विचारता हता, अवे महराज जे विचार करे छे, ए वात आधारन्द स्वमिन नोंधे एक एक सब्द ध्यानमा लेवा जेवो जे, जमता जमता स्रीहरी विचारे छे, रसोय मा स्वादनों तो कोई पार न थी, भक्तो नो आमा प्रेम भढ़ो छे, भक्तो आमा दील रडी दिधू छे, आमा जात जातना भाद भातना मसालाव मेराया छे, स्वादनी तो कोई वात स्वाद मा रायो छे, परंतु, कोटे जन्मलाग स्वाद मेखोवे, तोहु मन मेन सांते होवे, इनका नाम मोहा कहावे, जीय को कबु जाने मेन न आवे, जीय को कबु जाने मेन आवे, जीवने आ वाद क्यारेई जान्यामा आवती न थी, जे महराज विचारे छे, जे सद्गुरु आधारन स्वामी नोंधे छे, जे तमेने हूँ दरोज भुली जये छे, में हमना पाण कथानी सरुवात्मा कथा करता पेला वाद करी तमने, उपर अत्ती सई राजी पोचेनू एक मुख्य कारणे छे, नीमीत कथा सांबले छे, सांबले छे मने, अवे कथाने विचारे पण छे, येनू मनन पण करे छे, अमना गुरुजे एक बहु सरस्चुत्र आयपू, वालानी कथा कागल माज नई, कालजा मा पन लखो, किवी सरस्वात छे, आ कथा कागल माँ नई, अवे क्या लखो, कालजा मा लखो, आपड़ आ मनन सामा टे करे लू, मनतविय लखवानी प्रथा सामा टे करी, अनि जे जे भक्तो मनतविय लखता थया, ये बद्धाना अनुभो मेतो जाते जान्या छे, अमना अज घंशाम बगत बेठा आता, मने मने एक वात करी, एक वार में बेठा आता, कथा मैं आयवात आता त्यारे, कि प्रगट संतों ने प्रगट भगतों एमा केविरीते हेत करिये एनु केविरीते स्मरण करिये ने केविरीते संभारिये आ वातने याद करता करता भगत एतला बधा मने वात करता करता एतला बधा भाववेसमा वी गया आपने में धाई वाद सांबलवी एना करता पने वाद समझवी आगलनी वस्तुचे वाद समझवी एना करता पने वादने जीवनमा उतारवी ये स्रेश्ठ वस्तुचे गणिवार उत्षवो समया आबधु करियाने एमा आपणे एक काम चुकी जिये छे सुन कथा वारताने जीवर्मा उतरवान। गुनात्यानन्द स्वामी वसो गम्माएवा वसो गम्मा महरादना आसिर्वात्ती जम्नो जन्मतोयोत तुलसी भाई बहु सारा भक्त। तुलसी भाई ना दिकरा वागजी भाई एपने वा परम एकांतिक भक्त। बाप दिकरा एका बिजाने चडे वटे एवा भक्त। गुनात्यानन्द स्वामी ने बोलायवा छे स्रिजी मारे धाम्मा गया पचिनी वात त्रोन दिवस गम्मा राख्या छे एटलो मोटो समयोकेरो छे देश देसंतर नाहरी बग्त। गुनात्यानन्द स्वामी ने बोलायवा छे त्रोन दिवस उदी वाग्जी भाई अखंड गुनात्यानन्द स्वामी नी सेवामा अने तुलसी भाई ए मानस्वानी सर्भरामा मोटा मानस अतायकले 32 गुनात्यानंद स्वामी विदाई लेई छे तुलसी भाय हाथ जोडीने करगरता बोल्या गलगरा थे नेक स्वामी तमें पधार्या त्रण दिवस रोकाया पन जो ये वो लाब लई न सक्यो त्यार गुणात्यानंद स्वामी पन उदास्थ है ने बोल्या कि तुलसी भाई तमने लाभल आप्पा माटे में आयवा हाता पना वागजी समझी गयो पन तमें समझी नसक्या आप दो व्यहवार गोण करी और वागजी भाई नी जें पलाठी वाली जो अमारी वातों सांबली होतने तो करोडो जन्मनी कसर भांगी जात करोडो जन्मनी घणी वार आपडे पना वी भोल करिये जी उद्सव समयानों व्यहवार एकलो बदो वधारी देए कि कथावारता गोण थाई जाई भगवान भुलाई जाई सत्संग मिंडू थाई जाई अन बहु साची वात चे स्याग गम्मेतलों सारू बनाविये गम्मेतला सारा मसारा नाकिये पन मिठू नाखवानू भुलाई जाई तो दादा बस एवी जरीते आपडा जीवनमा गम्मेतली आपडे सजावट करी सू पन भगवान भुलाया एकले समझी है कि जीवनमा बहु मोटी भूल करी स्री जी महाराज जमे छे अने विचार करें छे आपड़ आवो विचार क्यारे करो नहीं होई स्री जी महाराजिम के जीवने आवाद क्यारे जानेयमा आवती जणती कई वार वाच्छू चु ध्यानती सांबड जो हाँ जीव रसास्वाद मा करोडो जन्मने खोवे छे स्वामी विवेकानन दे एक प्रवचर में कयो हतु के हिंदू धर्म रसवडामा केद थाई गयोहे छे इंदु धर्म रसोडामा केत थे गयो जे उन्जा गमना उदे कुर बाय हता श्रीजी महराज आयवा श्रीजी महराजना आगमन नी तैयारी मां बाय एटला बधा भावविभोर बनी गया एटली बधी रसोई बनावी एतली बधी रसोय बनावी स्रीजी महारजना दर्शन माटे नोई टाइम न मढ़ो युमने सेवा साची हती सांबल जो भूल क्या थाईजे सेवा साची हती यहमनो उत्सा साचो हतो यहमनो आनंद साचो हतो पड़ेमा विवेक चुकाई गयो सेवा कोना माटे हती महाराजना दर्शन चुकाई गया औने स्रीजी महारजन ठपको आयपो कि आ आ बदू बनेवू कोना माटे महारा तमारा माटे अमे आईवा छिये दर्शन देवा माटे दीवय सुख आपपा माटे तो आ दर्शन नू सुख तमे नई लई सको तो आ सेवाक्सु काम लागवानी स्रीजी महाराज एट ठपको आयपो महाराजनो ठपको अडी गयो औने यहमने संकल पकेरो कि महाराज अवे आव व्यहवार माँ जेतलो समय ओचो थाईने एटलो ओचो करी औन अखण तमारू भजन करवू छे रसोय बनावानू बंद कर्यू एक सिंगोडू खावानू नीम राख्यू सिंगोडू आवे ने एक सिंगोडू खाईलेवानू तमा पूस्टीकता पूरे पूरी होय अने भगवान ओखण भजन करवू तेर वर सुधी कोई रसोय बनावानी नहीं खोटी जिंजट करवानी नहीं ओचु जम्मानून जाजु भजन करवानू उच्छा होगो जोये उच्छा हो करवा जोये आनंद करवो जोये महारादनी सेवा करवी जोए परन्तु सेवा करता सत्संग चुकाई जाए तो सेवा खोटी सेवा सत्संग विनानी छे सांबल जो सेवा जो सत्संग विनानी छे तो कल्यान नहीं करी सके पर सत्संग छेन सेवा नथी करी सकतो तो कल्यान थे जाए जासे કાણ કે સતસંગ તો કરે છે ખૃના ભગતો એવા હોય એની પાસે ધણની કેશીટી નો હોય जेतलपुर्णा जीवन भगत जेवा होई अती गरीब होई दुबली भट जेवाई अती गरीब होई सुदामा जेवा होई सेवा न करी सके दुडधाम न करी सके पर साधुमा अपार हेतु होई पलाठी वालिन छेलले सभामा खुणा मा बेठा बेठा कथा सांबलताओ है अमे अमाना वडोद्रामा गया इंडियाना अमुखभक्त तो यवा प्रेमी यवा निर्दोस अतला निर्मढ तला दास भावे सेवा करता थल्घा आपणा रदै मा थी हा पड़ी जाए आपड़ा रदय माती अंतर माती सब्द निकली जाए कि महराज आज जीवन उकल्यान हवती पेलो कर से स्रीजी महराज जो आज सभा माती पसंद करें महराज धाम्मा कोने बेहरवा तो पेलो नंबर आनो लागे ये वाज जीवन होई जोयाचिन तमे पिचारा सत्संग करता होई बहुँ दुरधाम न करई सके बहुँ खर्च न कर सके बहु उद्षाथी जाजाप अनकोट के मुटा समया न करी सके पन भले सत्संग चेने ए सत्संग अत्यानतीक कल्यान सुदी पुँचार से स्रीजी महाराच सुम विचारे छे करोडो जन्मो जिवे रसा स्वादमा खोया छे अने अत्यार हाचे जिवाद छे मनुष्यनु आख्खु जिवन बहुँ सरस्कोय लख्यू छे मनुष्यनु आख्खु जिवन पानी प्रकास पवन अने खोराक आचार तत्व उपर्न भेलू छे आख्खु जिवन क्यों जो पानी निकली जाई तो जिवी सके. पवन ओक्सिजन निकली जाई तो जिवी सके. हा केना तो क्यो न खंचे म लख्यां? प्रकास आपनो त्विय पर σदंतल निकली जाई मनुष्य Lac. आउने खोराक आ चार वस्तू मनुष्यना जिवन मा कम्पल सरी अच्छा वजता अन्से पानी प्रकास पवन अने खोरा एमा भगवाने दया केटली मूटी करी त्रण तो फ्रियोप चार जाये पा पानी प्रकास बोलो दाद बील आवे चे सुरियनु राइट नू पवन ओक्सिजन एकद वस्तु मानसे मेनत करवा नीचे केना माते है पड़ी एक वस्तु मानस केटलो बधो टाइम बगाड़ेची केटलो बधो टाइम गणी वरतमें जोओ छोनी रसोई बनावा मात जो राद थाई जाई तो जमवानी क्या रहे पथारी पाथरवा मात जो सवार थाई जाई तो सुवानू क्या रहे एम आपड़े विवेक चुकी जेए जे विवेक कया कारण थी चुकी ची ये ए वाद महराज करे जो करोणो जनमो रसास्वाद मा खोवे चे अने तेना थी मनने सान्ती थती न थी डायो जिनियस नामनो राजा थयो इतिहास मा ए राजा ने एकलो बदो रसास्वाद नवु नवु खावानी इच्छा पन पेटनी लिमिट छे आ पटारो तो छे ने तो ए एक पंखिनू पिछू राखतो एने जारे खावानी च्छा थाए तेरे मोडामे पिछू नाखे ए पिछू मोडामा नाखवा थी उल्टी थाए बद्दू खादेलो अनुबार निकली जाए पेट खाली थाए एले खाली थेले फरिवार जमी सके आवी रित्ये वारम वार उल्टी करिन खावा थी राजा मरी क्यो बोलो थाई सांती अत्यारनू विग्णान पन स्विकारे छे भुख मराने कारणे जेतला मानसो नथी मरता येना करता वधारे मानसो वधू पड़तू खावा थी मरे छे शिम्पल लिविंग एंड हाय थिंकिंग जिवन नी स्रेष्ठमा स्रेष्ठ दीच सादू भोजन अने सम्रुद्ध जीवन रसास्वाद मा करोडो जनमो खोया करोडो जनमो अपना सास्त्रों मा तो गणी बदी वाद छे पन टूक मा एक वाद सिक्षा पत्रिमा माहराजे कहिऊ सर्वेंद्र यानी जह यानी रसनातू विशेष्ठ अमारा अस्री तो ये बद्धी इंद्रियों जित्वी पन जीबने विशेष्पने करिने जित्वी वचनामुरुत मा माहराजे वाद करी कि एक जिहवा इंद्रि एवी छे एने जो जित्वा मा आवे तो बिजी बद्धी इंद्रियों ओटोमेट एक जित्वाई जेष्पने तमे बधा सत्चंगी भगतों अमारा संतो मातो महराजे मरियादा वी सरस्करी छे जो ए मरियादा मा रहिए ठाकर जिने जिये थाल मा गयू होई एज जमी लेवानू अपन तमारे तिया बज्याना कजिया बहु मोटा होई जहां बहु मोटा कजिया माटे रसास्वाद ने आपने ओलख्ये इने काबुमा लईए करोणों जन्म जीव खोवे छे इना थी कई मनने सांती नथी थाती आनूज ना मोह छे पन जीवने क्यारे समझ्यामा आउतू नथी जेवो रसास्वाद छे तेवीज गंधनी पन आसकती छ तेवीज रूपनी पन आसकती छे औने ते प्रमाने सब्द पन बंधनकाली छे न स्पर्श विशय छे ते पन तेवोज छे पाँच विश्योने भोगवामा पूतानू हीत औने अहित केटलू छे ते अंगे जीव तपास करतो ज नथी जी अने भगवानने राजी करवाना होई तेने आप माएक पंच विशय विखन रूप छे इंडिया मा दसमा बुड़नी एक ज्याम होई अने छोकरों बदान लगन मा जाई आखो दिवस क्रिकेट जोवे आखो दिवस टिवी जोवे ती पास थाई खरो आके ना तो क्यो क्या रिय पास न था एक जम मा पास थवा माटे एमा विग्णरूप चैटीवी विग्णरूप चे बहु विचरण विग्नरूप चे जाज जेते जग्याई मन्ने डिस्तेक करवू आ बदी विग्णरूप प्रौदती बंद करे अने एका ग्रतेने भगवान ने भणवा बेशे तोज ए बालक परिक्स्यामा पास थाई सके बस एविज रिते पंच विशैनी आसती अतिसे विग्णरूप छे कोना माटे जेने भगवान ने राजी करवा छे एना माटे एना करता आपड़े आगल थोड़ू विचारिये जेने आ लोक मापण सुखे थीन सांती थी रेवुची एना माटे पना पंच विशैनी आसकती दुखरूप छे कुरंग मातंग पतंग भृंगाह मीनाह हता पंच भिरेव पंच माचली एटलू चंचल प्राणी छे कोई दिस आथमान आवे पन माचलीने जीवा सकती जीवा लोल्य प्रसत्तानाम सास्त्रमा द्रष्टान तै माचलीने जीवनी आसकती अत्यंत होवा ने कारणे एक नानी एवी लोटनी गोली माँ ए माचली एवी बंधाई कि लोटनी गोली होई एने खावावे औने काटे करनेनु जीवन विंधाई जाई औने कायमने माटे माचली मरी जाई जे जे पसोव मा पंक्योव मा एक एक विशाईनी आसकती छे पतंग्यू रूपय करिने मरे छे हरण सब्दे करिने मरे छे हाथी स्परस्य करिने मरे छे जुनासमिना द्रिष्टान तो जो बजे ज्या बीन मीठू त्या हरण तो ए दोडी नव जाजे हरण तो दोडी नव जाजे विन्धावू बान ना करता म जाचे दूर रहवा मा पंच विशाईनी कवीता हरण ने संबोधिने कवी यम कहे छे अरे हरण आ सरस्मजानी मोरली वागे छे ने तो मोहित न थतू जो मोह पामीस त्या नजिक जैस आ मोरली दरोज वागवानी न थी आ मोरली नहीं आतो तरो काल छे काल सावधान मजा छे दूर रहवा मा सब्द, स्पर्ष, रूप, रस, अने गंध भगवान या पांच बेड़ी येवी खतरनाक करी छे न येवी खतरनाक कोई सब्द मा थी बचे तो रूप मा फसाई, रूप मा थी बचे तो स्पर्ष मा फसाई, श्पर्ष मा थी बचे तो गंधमा फसाई स्रीजी महाराज जमता-जमता विचार करे छे कि करोडो जनमो जिवे आविरित्य खोया छे पण जिव पाचो नथी वलतो आवा सारा-सार अनकोट बने महाराजनी प्रस्ताजिन लोभोई प्रस्ताजिन लोभेकरी ने जम्वा लागे भगवानने भुली जैन भोजनने प्रधान करी नाखेलो अगरू छे आतो बोलू शेलू छे हां तमारी वात नहीं मारी वात करू तो एकव महराधना समयमा गोविंदानन्द स्वामी हता गोविंदानन्द स्वामी केतला बधा बढ़वान साधू हता साधु थवा माटे निकल्या स्वामीनु रूप अतिसे हतु स्वामीनु रूप जोई ने ब्राम्मननी बे दिकरियो स्वामीने परणवा माटे तयार थई स्वामी त्याथी भाग्या एक राजानी दिकरी राजकुमारी का फरतियसे एने स्वामीनु रूप जोयू अतलो रूपाळो आवो भुटडो युवान्त मने पती तरिके मले तो राज कुमारी मोही गई परणवा माटे तयार थाई त्या स्वामी ठोकर मारी ने भागया मुठी वाली ने आवा बलिया साधु विचारतो करो भर जुवानी होई एकांत मा राज कुमारी मले राज्य मले रजवाडु मले औने मुठी वाली निकली जाई येनों वैरक क्यो हसे आ साधु गोविंदा नंद स्वामी केवाई छे जेतल पूर्मा आयवा गंगा मा रोज डाल भात येवा सरस्मजाना बनावे औने प्रसाधी मोकले गोविंद स्वाम गंगा बाना डाल भात्मा एवा बंधाना एवा बंधाना के बधा संतो 15 दिवस थे आतले के विचालो गढडडा माहराद नो संदेश हैवो छे माहराद अनकोट उत्षव करेचे गढडपूर जवानों छे गोविंद स्वामी के तमे बधा जाओ माहराद नी आगना छे न गोविंदान स्वामी न गया सामाटे न गया के आ जेतलपूर छोड़ी सुनतो आवा डाल भात खावा नहीं माने तमे कल्पना करो आ बधी वातो तमने ने मने समझाव माटे छे आपड़े जो भू फाको मारवा जहिसूने तो नहीं चाले येना करता महराद नी बांधेली समझाव ओ कि ये मरया दाव छे ने येमा रेसू ने तमारू नमारू बधान्यू कल्यान की तो एक कल्यान ली उदभुदा गोविंदान अन श्वामी डालभातमा बंधाया महराच संटूने पुछू साधूं तम्य बधायवा गोविंद स्वामी क्यमनायवा महराज ये तो त्या जेतलपूर मा रहया आवीरी ते कई ने रोकायाची अमें कईयूत ओपन पराणे रोकाया अंतरिया मी हता ने जाने गया क्या आमा तो स्वमिना रदेमा कपट पन छे और स्वमिना रदेमा पाचो स्वाध पन छे एक दोस बिजा केतला दोस ने बुलावे एक दोस बिजा केतला दोस ने बुलावे और जीवन मा एक सारो गुण बिजा केतला गुण ने बुलावे एतले उन घणी वार कथामा वाद करूचू भारम वार करूचू कि मानसे मेहनत करिने पताना जिवनना दोस इने टालवा जोई अन एना करता पन महा मेहनत करिने मानसे सारी तेव सारा सदगूनों जिवनमा उतारवा जोई खनके एक सारो सदगून हसे तो विजा दस सारा सदगून ओटोमेटिक आवसे उत्तारवा जेव सारो सदगुण कilly हो ? जिवनमा केलवा जेव सारो सदगुण कilly कथावरता साम्मलो ? सदगुण नानो चे ! सदगुण नानो चे ! घंडा लोको टिकाटी पणि करे ? आतले लोको कथा साम्मले कोण ुद्रू ? केनारा बद्धु केये छे ! पन सास्त्र प्रमाने अमारा संतो ना अनुभव प्रमाने तमे बद्धा कथा सांबलोचो तमारा अनुभव प्रमाने पन तमे ज्यार्थी कथा सांबलता थया ज्यार्थी तमारू मन कथामा थोड़ू स्थीर थयू आ एक गुण आयो पची तमारा जीवनमा केटला गुण आ मां बराबर पती पत्नी मां सारा सद्गुर्णों केतला ने केवा केवाए वात में वीचारों आयवाचे है हाँ के नहीं मने क्यों बद्धा जहां पाड़ से महारग ने दुख थाई आवा सारा साधू डालभात्मा बंधा है अमारी मुर्तिनू सुख छोड़ी दे औने पाचा साधू साथे कपट करे महारग ने दुख थाई महारग पोत्ते जेतल पूराए वा अवे तो दर्शन करवाए ना अवे क्या चाहे स्वामी दर्शन करवाए वा महारग तो अंतर्या में हता जानता जाता गोविन सुख ने ठपको आई पो स्वामी पनिवा आपडा जेवा कई हता नी ये तो मुक्तो हता बदा आब दी लिला तो तमने ने अमने समझाव माठी हती ये कई बंधाय वा नोता पड़ महाराजे स्वामी ने बो आकरो दंडाय पो स्वामी तमाराजेवा साधून आविरिते बंधाय गड़ामा रिंगनानों हार पेरेवो आखा गाम्मा हाव हाव करेवो बोलो स्रिजी महाराजे रसास्वा तालवा माटे गोविन स्वामी ने दंड पन आय पो शिक्षापण आपे, कड़क सब्दोपण कया तो पन एतो एवा समर्थ संतोहता पाचा निकली गया पन करोडो जीवो एवा छे कोई रसमा, कोई सब्दमा, कोई सपर्समा, कोई रूपमा एवा फसाई छे, एवा मरी जाई छे माटे महराज कहे छे आ वाद जीवने समझाती न थी येनू कारण सूछे मोह चे सूँ कारण चे येनू जो सामबलो मोह को अंतन आवे कबू कबू न भजे हरिते मोह को मारग छोड़ दे तब होय हरेशे ने मोह को अंतन आवे कबू महराजिम कहे छे मोहनों अंत क्यारे आउतो न थी मोह होय त्यां सुदी क्यारे भगवाननू भजन पन थतु न थी उपरति देखाय भजन थाई छे पन अंदर को नू भजन थाई जियनो मोह होय येनू भजन थाई आपड़ा जुना संत्यम केता मोक्स येटले सुँ मो क्ष, मो एकले मो ह, क्ष एकले क्षई, मो हनो क्षई, एनू जना मो क्ष अमुक तत्व तो आ सत्छन मा एकला बदा समझवा जिवा छे जी तो वाद घणी बदी लांबी छे, स्रीजी महाराज अधभूत वाद करे छे पंच विशय मां जीवने आसक्ती छे ये आसक्ती ने कारणे जीवने मोह थाई जे अनि मोह ने कारणे जीव साची वात ने समझतो न थी अनि साची वात न समझी सक्वाने कारणे कर लो जनमा बगाडे जे समझानू तमने ffe lorsque પંડલી વાત સ્西િજી માહરાજે કરી હચી બરાબર બેટું મગજમાં ઐસિદ બગત स्रीजी महाराजे करी अजी बराबर बेटू मगजमा आसित बगत पंच विशय मा क्याक आसकती छे येने कारणे जीवने मोह थाई जे मोह थवाने कारणे जीवने साचिवात समझाती नथी साची वाद सम्झाती नथी एने कारणे करोडो जन्म जीव आवी दीते बगारी नागेचे हवे सम्झानू हवे महाराज मोहने हम जावेचे कोने सम्झावेचे अगराम अगरु आतत्व छे सीता जेवा सीता भगवान ना पतनी हता आध्य सक्ती हता मा जगदंबानू स्वरूप केवाई तेम छता हरण मा मोह थयो और केवो मोह थयो हरण क्यारे सोनानू होई नसके पर सोनानू देखानू जे सीता क्यारे रामना पडचाया थैने रेना रहता रामने आदेस न करे ये सीता है जिद पकड़ी मने अहरन लाविद्धो असोनान अहरन मारे जोईएच जे सिताये क्यारे रामनी अगल जीद नथी करी रामने आदेश नथी करो ये सिताये रामने आदेश करो गम्मे तेम थाई मने अहरन लाविद्धो सिताने जे मोह थयो माथी किटली मोटी उपाधी थाई मोह सकल व्याधेन कर मूला तिन ते उपजही पुनी बहु सूला मोह सकल व्याधेन कर मूला तिन ते उपजही पुनी बहु सूला मोह सकल व्याधिन कर मुला बद्धी उपाधिनू मूल कारण कौन छे? मोह मोह नुश्थूल नामचे आसक्ति और शुक्स्म नामचे मोह पड़ आसक्ति ने तमे उल्कि शको पन मोह ने नती उल्कि शकता आज़े थोड़ी छणवट करिदो आसकती ने तुम्हे ओडखो छो, पड़ मोहने ओडखी नसी सकता, अवे तमने एक सिंपल द्रिष्टान तापू, तमारा बद्धाना घरमा जगड़ो हसे हसे ने हसे, बद्धाना कोई बाकी नहीं होई, कोई इमके मारा दिक्राने कउचु हमत्तो नथी, कोई के मारी पत्नी ने कउचु हमत्ता न थी, कोई के मारे पत्नी कउचु हमत्ता न थी, बराबर आच्ये के नहीं बद्धाना करमा, कोई नू घर सलामत नहीं होई, कि मोह यो तप्त्तव छे के घर घरमा पेहिज गयो छे, सवाल क्या होई, गय काली जे करी बगतनों फोन आए हो, सवामी या कोई देकरो अत्यारे सुवानो ठाइम थेयो democratनों कोव छे एने टीवी जो भी छे अत्यारे जीदकरणी टीवी जोंछे सवारे ज्हाकतो न थी, सुक करी है सवामी क्यों चожет करह न टीवी जोवी छे बापाने ने सुवारी देवोजे दले धमल थै तुक मा तम ने सो देखाईची एक छोकरान टीवी जोवामा आसकती शाची वाद में तमे जे समझो चे पण खरे खरे नूं मोल तमारे पकडवू होई भविशी माई छोकरान तमारे सारी ते समझावा होई उंडा उतरो छोकरान टीवी जोवामा आशकती तो छे पन एना करता वधारे तमें जो बहुत टोर्चर करचो गमेतिवा सब्द केशो क्रोध करिने केशो ती छोकराने तमारामा थोड़ु गोणू हेच्छे ये पन टुटी जसे तमारामा जो हेच तुटी तो तमारी हाची चिवाता से पन मान से नहीं कान नहीं माने तो आजे तो टीवी drain आ शकती आलेबीज़ी आशकती प्रंदीज़ी आशकती येनू जिवन खलाश्टे जैसे एतला मारे शास्त्र कहेचे खोटु करनार व्यक्ति सा थे पन तमे खोटु ना करो ये जी आसकती छे ये आसकती येनू मोळ तत्व चे मोह, में मनाके येनू पंच विचाइयी नी आसकती माथी मोह जन्मे चे, मोह जन्मे छे ये जिवने कोईी वाद समझाती नथी। कोई नी वाद सम्झाती न थी एकली नो करोडो जन्म बगडी जवाना माटे तमने देखाई छे कि दीकरेने टीवी मा आसकती छे तमें सावधान थाव तमें थोड़ू ध्यान राखो ये चोकरने प्रेम थी ये चोकरने बहुँ सम्झावी ने धिमें धिमें तमें जो ध्यान राखो तो ये तमारा मा थोड़ू हेत थासे तमारी वाद मना शे तो इह आसकती माथी बार निकली जशे पन तमें हामें को हाडो डुलो तो बहुत समझवा जिविया वस्तू छे वचनामरुत मापन महराजे मध्यनू वचनामरुत पेल्लू अखु मोहनू वचनामरुत के वाई छे तमने बद्धाने विननती काले मोहनू वचनामरुत वाचीले जो तमें बदा आपने विशेश चर्चा आलती काले करीशू 24-25 सुधिनी कथा पूरी थाई छे बोलो घनस्या महराजनी